आप लोग देख रहे हैं कि आजकल धर्म परिवर्तन का मुद्दा काफ़ी सुर्खियों में बना हुआ है। धर्म परिवर्तन करने का मतलब होता है या धर्मांतरण जैसे आप लोग कह देते हैं। धर्मांतरण किसी ऐसे नए धर्म को अपनाने का कार्य है जो धर्मांतरित हो रहे व्यक्ति के पिछले धर्म से भिन्न होता है। मान लीजिए कोई हिंदू है, कोई बौद्ध धर्म अपना रहा है, या आप देखिए कोई बौद्ध धर्म का है वो मुस्लिम धर्म अपना रहा है, या इस तरह की परिवर्तन की बात होती है। और आप सभी जानते हैं कि हमारे जो भीमराव अंबेडकर साहब थे, जिन्हें संविधान का पिता कहते हैं और पहले हमारे कानून मंत्री थे, इन्होंने बौद्ध धर्म अपने अंतिम समय में अपनाया था, आपको मालूम होना चाहिए। तो इसी के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे कि हमारी सरकार क्या कहती है, हमारा संविधान क्या करता है और हमारा न्यायालय क्या करता है इसके बारे में। क्योंकि आप देखेंगे कई लोग इसके पक्ष में हैं, कई लोग इसके विपक्ष में हैं। और आप देखेंगे कि कई लोग कहते हैं कि धर्म परिवर्तन करना या धर्म को मानना हमारा मौलिक अधिकार है, यानी कि संविधान के भाग तीन की बात करते हैं। कई लोग कहते हैं कि धर्म परिवर्तन करना मौलिक अधिकार नहीं है, तो उसी पर बहस छिड़ी हुई है। और आप देखिए कि जो मान लीजिए एस टी एस सी है, दलित हैं, वो आप देख रहे हैं कि बौद्ध धर्म अपना रहे हैं। अभी दिल्ली में एक सम्मेलन भी हुआ था, उसमें आप देखे होंगे लाखों लोगों ने बौद्ध धर्म स्वीकार किया था। तो कहा जा रहा है कि उन्हें अब आरक्षण नहीं मिलना चाहिए, रिजर्वेशन नहीं मिलना चाहिए, जो फायदे हैं वो नहीं मिलना चाहिए। लेकिन आप देखिए अधिकतर पार्टियां इसके विरोध में हैं, क्योंकि आप देखेंगे वो चाहती हैं कि उन्हें आरक्षण मिले। और आरक्षण आप देखते हैं कि हमारे देश में एक बहुत ही चर्चित और विवादित मुद्दा भी है। अभी कुछ समय पहले आपने देखा होगा एक सौ तीन बार संविधान संशोधन हुआ था, दो हज़ार उन्नीस की बात हो रही है। और दस परसेंट आरक्षण जनरल कैटेगरी के जो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं उन्हें दिया गया था और संविधान के अनुच्छेद पंद्रह में छः और सोलह में छः जोड़ा गया था। उसके बाद इसे चुनौती दी गई थी सुप्रीम कोर्ट में, सर्वोच्च न्यायालय में। सर्वोच्च न्यायालय कहने का मतलब है कि हमारी सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है और सुप्रीम कोर्ट संवैधानिक संस्था है। अनुच्छेद एक सौ चौबीस के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है और अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास में इसकी स्थापना हुई थी। और सुप्रीम कोर्ट ने आप देखेंगे इस आरक्षण की व्यवस्था को सही माना है और दस परसेंट आरक्षण आगे मिलता रहेगा ई डब्ल्यू एस को। और जो आप देखते हैं कि ओबीसी वर्ग हो, ओबीसी पिछड़ा वर्ग की बात कर रहा हूं, या एस टी एस सी हो, इन्हें आर्थिक पिछड़ेपन के कारण आरक्षण नहीं मिलता है। इन्हें आप देखेंगे कि सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ेपन के कारण आरक्षण मिलता है, तो वो भी विवाद बना हुआ है, ठीक है। और भारत में आप देखें कई राज्यों में ये जबरन धर्म परिवर्तन की बात हो, लाभ या फिर लालच इस तरह, या आप देखिए धोखे से, तो इसके लिए कानून भी बनाया गया है, तो उन कानून कानून को भी हम लोग देखेंगे।
अभी हाल ही में आप देखेंगे कि गृह मंत्रालय ने सर्वोच्च न्यायालय को बताया कि धर्म के अधिकार में धर्मांतरण का अधिकार शामिल नहीं है, जिससे यह मुद्दा और चर्चा में आ गया। धर्म के अधिकार में विशेष रूप से धोखाधड़ी, धोखे, जबरदस्ती, प्रलोभन, अन्य माध्यमों से अन्य लोगों को एक विशेष धर्म में परिवर्तित करने का अधिकार शामिल नहीं है। आप लोग किसी भी धर्म को मान सकते हैं, लेकिन आप देखिए इसमें धोखाधड़ी नहीं होना चाहिए। धोखे से ना धर्म परिवर्तन करवाया गया हो, जबरदस्ती से ना करवाया गया हो, प्रलोभन यानी कि लालच ना दिया गया हो, या अन्य कोई माध्यम हो जिससे आप देखिए संविधान के खिलाफ हो, उससे अगर आप देखिए कि धर्म विशेष में परिवर्तित होते हैं तो ये अधिकार, मौलिक अधिकार आपका या धर्म धार्मिक अधिकार नहीं होगा। संविधान के भाग तीन में आप चाहिए अनुच्छेद 25 से 28 के अंतर्गत सभी भारतीयों को धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है। और मंत्रालय ने कहा है कि अनुच्छेद 25 धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार में प्रचार शब्द में धर्म परिवर्तन का शामिल, धर्म परिवर्तन का अधिकार शामिल नहीं है। ये आप देखिए संविधान नहीं कह रहा है, सर्वोच्च अदालत नहीं कह रही है, ये कह रहा है मंत्रालय, गृह मंत्रालय, होम मिनिस्ट्री कह रही है। और अपने सिद्धांतों की व्याख्या द्वारा अपने धर्म का प्रसार करने के एक सकारात्मक अधिकार की प्रकृति में है। और सरकार ने कहा सार्वजनिक व्यवस्था में बाधा डालने के अलावा किसी व्यक्ति की अंतरात्मा की स्वतंत्रता के अधिकार पर धोखाधड़ी या प्रेरित धर्मांतरण और इसलिए राज्य से विनियमित प्रबंधित करने की अपनी शक्ति के भीतर है। केंद्र ने कहा है कि संगठित और परिष्कृत बड़े पैमाने पर अवैध धर्मांतरण के खतरे को रोकने के लिए अतीत में बनाए गए इस कानूनों को सर्वोच्च न्यायालय ने बरकरार बरकरार रखा। अब संवैधानिक प्रावधान क्या कहता है, संविधान क्या कहता है? तो अनुच्छेद 25 को अगर आप लोग पढ़ेंगे तो सभी व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता और धर्म को आबाद रूप से मानने, आचरण करने और प्रचार करने का समान अधिकार की बात करता है। ये स्वतंत्रता सार्वजनिक व्यवस्था, स्वास्थ्य और नैतिकता के अधीन होते हैं और राज्य कानून बना सकता है जो किसी भी धार्मिक अभ्यास से जुड़ी किसी भी वित्तीय, आर्थिक और राज, राजनीतिक और अन्य धार्मिक धर्मनिरपेक्ष गतिविधियों को विनियमित और प्रतिबंधित करता है। एक तो साफ व्याख्या नहीं दी गई, क्लियर व्याख्या नहीं दी गई है। अब आप देखिए कि यहाँ धर्म को मानने की स्वतंत्रता की बात हो रही है, तो आप देखिए कई लोग इसके पक्ष में खड़े होकर क्या बोल रहे हैं, बोल रहे हैं कि हमारा अनुच्छेद 25 कहता है कि हमें धर्म को मानने की स्वतंत्रता है, तो हम किसी भी धर्म को स्वीकार कर सकते हैं, और इसी का हवाला सबसे ज्यादा दिया जा रहा है। और अनुच्छेद 26 क्या कहता है, प्रदान करता है कि प्रत्येक धार्मिक संप्रदाय को अधिकार और धार्मिक और धर्मार्थ उद्देश्यों के लिए संस्थानों का गठन और रखरखाव की बात करता है। धर्म के मामले में अपने मामलों का प्रबंधन स्वयं करें, अचल और चल संपत्ति प्राप्त करें, कानून के अनुसार ऐसी संपत्ति का का प्रशासन करें। धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार नैतिकता, स्वास्थ्य और सार्वजनिक व्यवस्था के अधीन होते हैं। ऐसा नहीं आप देखिए तब अपवाद हो जाता है, आपकी धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार पर भी प्रतिबंध लग जाता है। जब आप देखिए कि आप नैतिकता का हनन करें, स्वास्थ्य का हनन करें, सार्वजनिक व्यवस्था का, आपको अब आप देखिए कि धर्म को मानने की स्वतंत्रता दी गई है, तो आप अपनी संस्था ऐसी जगह बनाइए जहां आप देखिए दूसरे धर्म के लोगों को परेशानी हो, या अपने धर्म को ऐसे इस तरह से बड़ा चढ़ाकर आप काम कर रहे हैं उसमें कि दूसरे के धर्म को परेशानी हो रही है, तब आपके प्रतिबंध लग जाएगा। ठीक है। अनुच्छेद 26 कहता है कि कोई कर नहीं हो सकता है जिसकी आय सीधे किसी विशेष धर्म या धार्मिक संप्रदाय के प्रचार या रखरखाव के लिए उपयोग की जाती है। और इसीलिए आप देखते हैं कि जो धार्मिक स्थान है उनसे कर नहीं लिया जाता है, उन पर टैक्स नहीं लगता है, ये भी याद रखिएगा। अनुच्छेद 28 धार्मिक समूहों द्वारा चलाए जा रहे शैक्षणिक संस्थानों को धार्मिक निर्देशित प्रसारित करने की अनुमति देता है। कि आप देखते हैं गुरुकुल आप लोग देखते हैं, या आप देखते होंगे कि मुस्लिम धर्म में आप लोगों को मालूम होगा कि जो मदरसे चलाए जाते हैं उन्हीं की बात हो रही है, लेकिन आप देखिए वहां धार्मिक शिक्षा दे सकते हैं आप लोग, अगर सरकार से लाभ नहीं लेते हैं तो। अगर सरकार से लाभ लेते हैं तब आप देखिए वहां कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी, सबको बराबर देखा जाएगा, तो ये भी याद रखिएगा। विभिन्न राज्यों में धर्मांतरण विरोधी कानून कौन कौन से हैं उन्हें देख लेते हैं। ये तो आप देखिए सभी हमारा जो मौलिक अधिकार हैं और अनुच्छेद 25 से 28 तक हैं, वो कहते हैं संविधान ये कह रहा है। ठीक है। उड़ीसा धर्म की स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ उड़ीसा राज्य का है ये। और उड़ीसा को अगर आप लोग देखना चाहें ना तो एक बार देख लीजिए, ये उड़ीसा है, भुवनेश्वर इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे कि इसकी सीमा पश्चिम बंगाल हो, झारखंड हो, छत्तीसगढ़ हो और आंध्र प्रदेश से लगती है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा की अगर हम लोग बात करें तो विधानसभा में आपको एक सौ इकतालीस, एक सौ सैंतालीस सीटें देखने को मिलेंगी। लोकसभा में 21 सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं। एक लाख पचपन हजार सात सौ सात वर्ग किलोमीटर में आपका उड़ीसा फैला हुआ है। तो ये कानून क्या कहता है? ये कहता है यह देश में इस तरह का पहला कानून है जो जबरदस्ती या प्रलोभन या धोखाधड़ी के माध्यम से एक धर्म से दूसरे धर्म में धर्मांतरण को रोक लगाता है। यह आप देखिए कोई अपनी इच्छा से कर रहा है उस पर पाबंदी नहीं लगाता है। जबरदस्ती, प्रलोभन या धोखाधड़ी शब्द साफ आप लोगों को यहां दिखाई दे रहे हैं। और उल्लंघन करने पर एक साल की जेल और पांच हजार रुपये जुर्माना या दोनों हो सकते हैं। तो ये उड़ीसा धर्म की स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ में कहा गया। इस कानून में ये बिल्कुल नहीं कहा गया कि कोई अपनी मर्जी से अगर कोई धर्म परिवर्तन कर रहा है तो उस पर यह कानून लागू नहीं होगा। ठीक है। अरुणाचल प्रदेश धर्म स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर, एक बार पहले आप लोग अरुणाचल प्रदेश चलिए, ये अरुणाचल प्रदेश है और आप देखेंगे कि ईटा नगर क्या है, ईटानगर इसकी राजधानी है अरुणाचल प्रदेश की।
और आप देखेंगे कि इसकी सीमा की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि भूटान से लगती है, चाइना से लगती है और म्यांमार से लगती है, राज्यों में असम और नागालैंड से लगती है। इसके, इसे 21 जनवरी 1972 में केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। राज्य का दर्जा इसे 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में दिया गया था। यहाँ विधानसभा में 60 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें हैं। तिरासी हजार सात सौ तैंतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और अरुणाचल प्रदेश के बारे में अगर हम लोग बात करें तो आपको मालूम होगा कि चाइना इसे अपना हिस्सा बताता रहता है। ये कानून क्या कहता है अरुणाचल प्रदेश का कानून? कोई भी व्यक्ति बल प्रयोग या प्रलोभन या किसी भी धोखाधड़ी के माध्यम से किसी भी व्यक्ति को एक धार्मिक विश्वास से परिवर्तित नहीं करेगा या परिवर्तित करने का प्रयास नहीं करेगा। यहां भी आप देखिए मर्जी जिसकी है वो कर सकता है, लेकिन उसमें धर्म परिवर्तन में बल का प्रयोग नहीं होना चाहिए, प्रलोभन नहीं होना चाहिए या धोखाधड़ी नहीं होना चाहिए। और उल्लंघन करने पर दो साल की कैद के साथ दस हजार रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। तो इसी का हवाला दिया जा रहा है लोगों के द्वारा कि हमारी मर्जी, हम जो चाहे करें, लेकिन आप देखिए कि और इसमें मर्जी उनकी है, बिल्कुल है, अभी तक तो ठीक रही है। गुजरात धर्म की स्वतंत्रता अधिनियम की बात करें तो गुजरात अगर आप लोग देखें तो आप देखेंगे गुजरात की बात हो रही, गांधीनगर इसकी राजधानी है गुजरात की। और अंतर्राष्ट्रीय सीमा की इसकी हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में राजस्थान हो गया, और आप देखेंगे राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र इसके पड़ोसी राज्य हैं। और एक मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में आप देखेंगे एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में छब्बीस सीटें हैं। एक लाख छियानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर में आपका गुजरात फैला हुआ है। क्या फैला हुआ है? गुजरात। तो यह अधिनियम क्या कहता है गुजरात का? कानून में जबरन धर्मांतरण के लिए तीन साल की सजा और पचास हजार रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान है। देखिए यहां भी जबरन शब्द का उपयोग किया गया है। अगर आप सोचिए कि अगर धर्म परिवर्तन करना स्वेच्छा से, अपनी मर्जी से अगर मौलिक अधिकार नहीं होता तो आप देखते हैं कि यहां लिखा जाता, ये जबरन वबरन कोई शब्द ही ना होता, सीधा लिख देते कि अगर आप, एक कानून कहता है कि आप अगर धर्म परिवर्तन करते हैं तो तीन साल की सजा होगी और पचास हजार रुपये का जुर्माना होगा, प्रावधान रखा गया है इसमें। ये जबरन शब्द का तो उपयोग ही नहीं होना चाहिए था कि प्रलोभन, धोखाधड़ी अगर होता तो इसका भी हवाला लोग दे रहे हैं जो धर्म परिवर्तन कर रहे हैं। एक महिला नाबालिग अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति से जुड़े मामलों में जुर्माना एक लाख रुपए तक लगाया जा सकता है और डीएम से पूर्व अनुमति की आवश्यकता है। यह एक संज्ञेय अपराध है। एक आप देखेंगे छत्तीसगढ़ धर्म धर्म स्वतंत्रता संशोधन अधिनियम 2006, और छत्तीसगढ़ आप देखते हैं कि मध्य प्रदेश से अलग करके बनाया गया था। छत्तीसगढ़ आपका कब की बात है? एक नवंबर सन 2000 की बात है। और आप देखेंगे कि रायपुर इसकी राजधानी, इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड से लगती है।
और आप देखेंगे कि यहाँ अगर हम लोग विधानसभा सीटों की बात करें तो नब्बे सीटें हैं, राज्यसभा में पाँच सीटें हैं, लोकसभा में ग्यारह सीटें हैं। एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ बानवे वर्ग किलोमीटर में आपका छत्तीसगढ़ फैला हुआ है। छत्तीसगढ़ का कानून क्या कहता है? ये कहता है कि यह तीन साल की जेल की अवधि और दो कितना बीस हजार रुपये तक का जुर्माना या दोनों का प्रावधान करता है। अनिवार्य बताता है कि डीएम से तीस दिन पहले अनुमोदन प्राप्त करना चाहता है और डीएम के पास मामलों की जांच के आवेदन को अस्वीकार या स्वीकार करने का अधिकार होगा। अगर आपको धर्म परिवर्तन करना है तो आप डीएम की एक तरह से सहमति जरूरी है। झारखंड धर्म की स्वतंत्रता अधिनियम क्या कहता है? 2017 में आया था ये कानून में तीन साल की कैद और पचास हजार रुपये का जुर्माना या दोनों और चार साल की कैद और एक लाख रुपए का जुर्माना या दोनों का प्रावधान है अगर व्यक्ति नाबालिग महिला या एस सी एस टी का सदस्य है और अपराध गैर जमानती भी है। एक बार अगर झारखंड को आप लोग देखना चाहें तो देखिए झारखंड है, रांची इसकी राजधानी है और आप देखेंगे कि बिहार से इसकी सीमा लगती है, बिहार से अलग करके बनाया गया था ये झारखंड, ये भी आप लोग याद रखिएगा। पंद्रह नवंबर सन 2000 में। उत्तर प्रदेश से इसकी सीमा लगती है छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल से। और यहाँ आप देखेंगे विधानसभा में इक्यासी सीटें हैं, राज्यसभा में छह सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें हैं। उन्यासी हजार सात सौ सोलह वर्ग किलोमीटर में आपको ये झारखंड फैला हुआ है। उत्तराखंड धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम 2018 में आया था और इसमें क्या कहा गया है? इसमें कहा गया, अधिनियम में कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति गलत बया, बयानी, बल, अनुचित प्रभाव, जबरदस्ती प्रलोभन या किसी भी धोखाधड़ी के माध्यम से या शादी से किसी भी अन्य व्यक्ति का को एक धर्म के से दूसरे धर्म में प्रत्यक्ष रूप से या अन्यथा परिवर्तित नहीं करेगा या परिवर्तित करने का प्रयास नहीं करेगा, ना ही कोई भी व्यक्ति इस तरह के धर्मांतर के लिए उकसाता या साजिश करता है। तो इसको रोकने की बात कही गई है। और उत्तराखंड की बात करें तो आपको मालूम होगा कि उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था। क्या? उत्तराखंड। और देहरादून इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे कि इसकी सीमा चाइना और नेपाल से लगती है, राज्यों में हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश से लगती है। 9 नवंबर सन 2000 में से राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 70 सीटें हैं, राज्यसभा में 3 सीटें हैं, लोकसभा में 5 सीटें हैं। तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका। तो ये हो गया उत्तर प्रदेश अवैध धर्म परिवर्तन निषेध अधिनियम। ये अगर आप लोग देखना चाहें तो उत्तर प्रदेश देख लीजिए, लखनऊ इसकी राजधानी है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी आप देखेंगे नेपाल से लगती है। राज्यों में अगर हम लोग देखें तो इसकी सीमा बिहार हो, झारखंड हो, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, आठ राज्य और एक आपका केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा की बात करें तो 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर में आपका उत्तर प्रदेश फैला हुआ है। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा।
ये अधिनियम क्या कहता है? जो लोग धर्मांतरण करना चाहते हैं और जो धर्मांतरण कर रहे हैं उन्हें क्रमशः दो महीने एक महीने पहले डीएम को प्रस्तावित धर्म परिवर्तन की घोषणा प्रस्तुत करनी होगी। यहाँ आप देखिए कि इतना कह दिया गया कि चलिए भैया आप धर्म परिवर्तन करना चाहते हैं तो आपको रोक कोई नहीं रहा है, आपको बस दो महीने धर्मांतरण करना चाहता है या धर्मांतरण कर रहा है उसे क्रमशः दो महीने और एक महीने पहले डीएम साहब को प्रस्तावित धर्म परिवर्तन की घोषणा का प्रस्तुत करनी होगी। डीएम से सलाह एक तरह से सहायता लेनी होगी, स्वीकृति लेनी होगी। डीएम को प्रस्तावित रूपांतरण के इरादे, उद्देश्य और कारण की पुलिस जांच करनी चाहिए। फिर डीएम आप देखिए जांच करेगा कि ये किस उद्देश्य से किया जा रहा है, जबरन तो नहीं है, जबरदस्ती तो नहीं है, लालच में तो नहीं है, या आप देखिए धोखे से तो नहीं किया जा रहा है, तो ये बात कही गई है। फिर आप देखेंगे मध्य प्रदेश की अगर हम लोग बात करें तो मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश धर्म की स्वतंत्रता विधेयक, ये आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश की तो भोपाल इसकी राजधानी है, आप सभी जानते हैं मध्य प्रदेश की, और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र से लगती है। किससे? महाराष्ट्र से लगती है। और विधानसभा में आप देखेंगे कि आपकी दो सौ तीस सीटें हैं और आप देखेंगे विधानसभा में दो सौ तीस सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में उनतीस सीटें हैं आप देखेंगे। और इसका क्षेत्रफल की बात करें तो तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर, पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश। तो ये कहता है कि यह जबरदस्ती बल, गलत बयानी या अनुचित प्रभाव प्रलोभन के साथ ही धोखाधड़ी या विवाह के माध्यम से धर्म परिवर्तन पर रोक लगाता है और किसी व्यक्ति को ऐसे धर्मांतरण के लिए उकसाने और उकसाने और साजिश रचने से रोकता है और इसमें ऐसे रूपांतरणों को आसक्त और शून्य घोषित करने का प्रावधान भी करता है। फिर आप देखेंगे कि आपका धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार का कर्नाटक संरक्षण अधिनियम, कर्नाटक आप जाएंगे तो दक्षिण भारत में आप लोगों को कर्नाटक देखने को मिल जाएगा। एक कर्नाटक है, बेंगलोर इसकी राजधानी है, कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर आपको देखने को मिलेगी। और इसकी सीमा आप देखेंगे केरल हो गया, गोवा हो गया, महाराष्ट्र हो गया। उसके बाद आप देखेंगे कि इसकी सीमा है तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु से लगती है। यहाँ आप देखेंगे एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में से राज्य बनाया गया था। विधानसभा में दो सौ चौबीस सीटें हैं, विधान परिषद में पचहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में बारह सीटें हैं, लोकसभा में अट्ठाईस सीटें हैं। एक लाख इक्यानवे हजार सात सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और ये क्या कहता है, कानून जबरन धर्म परिवर्तन पर रोक लगाता है, लेकिन धर्म परिवर्तन की प्रक्रिया को भी निर्दिष्ट करता है। कोई भी व्यक्ति किसी को गलत बयानी या जबरदस्ती प्रलोभन के माध्यम से धर्मांतरण के लिए मजबूर नहीं करेगा। और अगला है धर्म के अवैध धर्मांतरण के हरियाणा रोकथाम अधिनियम। हरियाणा के द्वारा एक कानून बनाया गया है। ये हरियाणा आप लोग देखेंगे चंडीगढ़ इसकी राजधानी है, किसकी? हरियाणा की।
और इसकी सीमा अब देखेंगे पड़ोसी राज्य पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश आपको देखने को मिलेगा। किसका? हरियाणा का। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में आपकी नब्बे सीटें हैं, राज्यसभा में पाँच सीटें हैं, लोकसभा में दस सीटें हैं। चवालीस हज़ार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। लालच, बल प्रयोग, जबरदस्ती या धोखाधड़ी के माध्यम से डिजिटल मोड के उपयोग सहित किए गए धर्मांतरण के लिए एक से पांच साल की सजा और आप देखेंगे एक लाख रुपए के जुर्माने का प्रावधान करता है। अपराध संज्ञेय और गैर जमानती होगा, ये आप देखिए हरियाणा का अधिनियम करता है। लेकिन इन सभी अधिनियमों को आप लोगों ने पढ़ा होगा और एक बात आपकी समझ में आ गई होगी कि देखिए यहाँ जबरदस्ती की बात की गई है, लालच की बात की गई, धोखे की बात की गई है, लेकिन आप देखेंगे कि कहीं अपनी मर्जी से अगर कोई धर्म परिवर्तन कर रहा है तो उसे रोकने की बात किसी कानून में नहीं कही गई है। हाँ, इतना कहा गया है कि अगर आपको धर्म परिवर्तन करना है तो डीएम से आपको एक तरह से आप देखिए बा लेनी होगी, स्वीकार करवाना होगा, या आप देखिए कि इजाजत लेनी होगी, ठीक है, तो ये बात कही गई है। अब आप देखिए कि कोर्ट क्या कहता है, ये तो राज्य सरकारों के अधिनियम हो गए, और कोर्ट की अगर हम लोग बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय ने पाया कि कट कपटपूर्ण धर्मांतरण आखिरकार राष्ट्र की सुरक्षा और धर्म की स्वतंत्रता और नागरिकों की अंतर्आत्मा को प्रभावित करता है। ये कौन कह रहा है? सुप्रीम कोर्ट कह रहा है, हमारा सर्वोच्च अदालत कह रही है। और शायद एक आप लोगों को मालूम होगा कि बहुत साल पहले आप लोग आज़ादी के पहले चले जाइए, अंग्रेज आप देखिए एस टी एस सी यानी कि आदिवासियों को टारगेट करते थे, उन्हें धर्म परिवर्तन के लिए तरह तरह की लालच आप देखिए देते थे, और हमारे महात्मा गांधी ने आप देखिए इसे रोकने की बात की थी। तो आप देखिए कि उन्हीं को रोकने के लिए और इसने केंद्र से हस्तक्षेप करने और एक हलफनामे में स्पष्ट करने के लिए कहा है कि वह अनिवार्य या धोखे से धर्मांतरण को रोकने के लिए क्या करना चाहता है। और पीठ ने यह भी कहा है कि धर्म की स्वतंत्रता हो सकती है, लेकिन जबरन धर्मांतर से धर्म की स्वतंत्रता नहीं हो सकती है। यह बहुत गंभीर मसला है। हमारी सर्वोच्च अदालत भी कह रही है कि हाँ, आपकी धर्म की स्वतंत्रता हो सकती है धर्म परिवर्तन करना, लेकिन जबरन धर्मांतरण धर्म की स्वतंत्रता कभी नहीं हो सकती है। ये आप लोग याद रखिएगा। सभी को अपना धर्म चुनने का अधिकार है, लेकिन जबरन धर्मांतरण या प्रलोभन देकर नहीं। यानी कि आप धर्म परिवर्तन कर सकते हैं, लेकिन लालच में नहीं और प्रलोभन में नहीं और जबरदस्ती नहीं, ठीक है। तो ये भी बात हो रही है। आगे की इसमें राय क्या हो सकती है? तो हमारे संविधान में धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार नैतिकता, सार्वजनिक व्यवस्था और स्वास्थ्य जैसे उचित प्रतिबंधों के अधीन है। और इस प्रकार राज्य अपने नागरिकों के संरक्षण के रूप में आवश्यक धार्मिक प्रथाओं को छोड़कर धार्मिक प्रथाओं को सुविधाजनक बनाने और विनियमित करने की शक्ति रखता है। नागरिकों के संबंधित दुरुपयोग और गैर कानूनी लक्ष्यीकरण से बचने के लिए प्रवर्तन एजेंसियों को जागरूकता और प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए। तो ये पूरी कहानी हो गई आपकी।
क्या है, ये है पूरी कहानी। और इस कहानी में आप लोगों ने एक समझ में बात आई होगी कि यहाँ धर्म की जो धर्म परिवर्तन की परिभाषा संविधान में क्लियर है ही नहीं है, और इसी को लेकर आप देखिए परेशानी खड़ी की जा रही है। और अब आप देखिए जांच कैसे होगी कि किसी ने धर्म परिवर्तन लालच में स्वीकार किया है या ज़बरदस्ती करवाया गया है, तो इसके बाद ही ये कानून लागू होंगे। अगर आप देखिए कोई स्वेच्छा से करता है, अपनी इच्छा से करता है, तो उन पर ये कानून लागू नहीं होंगे और उस पर आप देखें ना तो सरकार कुछ कर सकती है और ना ही सुप्रीम कोर्ट कुछ कर सकता है। तो यही व्यवस्था है। अगर आप देखिए सरकार कोई, हमारी सरकार कोई कानून बनाती है या सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला देता है, इसे परिभाषित करता है, तो वो हम लोग आगे देखेंगे। अभी तक तो क्लियर यही है कि हाँ, धर्म परिवर्तन कर सकते हैं, किसी धर्म को आप मान सकते हैं, आपका एक मौलिक अधिकार कहा जा रहा है। लेकिन आप देखिएगा वहाँ लालच नहीं होना चाहिए और वहाँ धर्म पर एक तरह से आप देखिए जबरदस्ती नहीं होना चाहिए, फरेब नहीं होना चाहिए, धोखा नहीं होना चाहिए, ठीक है। और आप देखिए क्या होना चाहिए कि संविधान के हिसाब से होना चाहिए, संविधान के खिलाफ नहीं होना चाहिए। तो ये पूरा कहानी है आपकी धर्म परिवर्तन की और धार्मिक अधिकार की और धर्मांतरण के अधिकार की, ठीक है। आप लोग क्या सोचे हैं, आप लोग क्या सोचते हैं इस पर अपनी राय जरूर दिया करिएगा, आपकी राय बहुत महत्वपूर्ण होती है, ठीक है।